manojbajapeyee की पत्नी shabana पर था नाम बदलने का दबाव, बोली किसी ने मेरी नहीं सुनी। manojbajapeyee न सिर्फ ऑन स्क्रीन बल्कि ऑफ स्क्रीन भी फैमिली मैन हैं। पर्सनल लाइफ की बात करें तो वह shabana shabana के पति हैं और बेटी एवा के पिता हैं। मनोज इन दिनों अपनी हाल ही में रिलीज हुई वेब सीरीज की सक्सेस को एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है कि एक वक्त था जब उनकी पत्नी भी एक्ट्रेस थी। हालांकि फिल्मों में आने के लिए कुछ ऐसा हुआ जिससे वह खुश नहीं थी। क्या था पूरा मामला, आइए जानते हैं। करीब से किया था बॉलीवुड डेब्यू। दरअसल shabana ने neha के नाम से बॉलीवुड में बॉबी देओल के साथ फिल्म करीब से डेब्यू किया था। इसके बाद वह अजय देवगन के साथ होगी प्यार की जीत और ऋतिक रोशन के साथ फिजा जैसी फिल्मों में दिखी। गूगल करने पर आज भी वह neha के नाम से ही मिलती हैं, न कि shabana. shabana नहीं बनना चाहती थी neha. तमाम सेलिब्रिटीज ने फिल्मों के लिए अपने असली नाम बदले, लेकिन shabana कभी भी neha बनने के पक्ष में नहीं थी। वह नाम बदलने के विचार के खिलाफ थी। 2008 में एक इंटरव्यू में shabana ने बताया था कि कैसे बॉलीवुड में आने से पहले उन पर नाम बदलने का दबाव बनाया गया। पेरेंट्स ने गर्व से रखा था नाम। shabana ने कहा था, मैं कभी neha नहीं थी, मैं हमेशा shabana थी। नाम बदलने के लिए दबाव बनाया गया और मैं इसके साथ बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। मेरे पेरेंट्स ने गर्व से मेरा नाम shabana रखा था, इसे बदलने की कोई जरूरत नहीं थी, लेकिन किसी ने मेरी नहीं सुनी। जब मैंने इंडस्ट्री में कदम रखा, मैं काफी मैच्योर हो चुकी थी। मैं पहले हर चीज को लेकर बहुत आशंका में रहती थी, लेकिन अब मैं चीजों को बेहतर तरीके से समझती हूँ। संजय गुप्ता के कारण वापस मिली पहचान। इसके बाद संजय गुप्ता की फिल्म अलीबाग के लिए shabana अपना असली नाम यूज कर सकी। एक्ट्रेस ने बताया था, यही वजह थी कि संजय और अलीबाग की पूरी टीम के साथ काम करना मेरी जिंदगी का सबसे अच्छा अनुभव रहा। मैंने संजय से कहा कि मैं अपने असली नाम के साथ काम करना चाहती हूँ और वह इसके लिए तैयार थे। मैं अपनी पहचान खो दी थी और अब मुझे यह वापस मिल गई। तमिल और कन्नड़ फिल्में भी कर चुकी हैं shabana. shabana आखिरी बार 2009 में रिलीज हुई फिल्म ए सी ड कटरी में नजर आई थी। एक्ट्रेस का फिल्मी करियर काफी छोटा रहा है, लेकिन उन्होंने तमिल और कन्नड़ भाषाओं की फिल्मों में भी काम किया है। हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर करना न भूलें। आप सभी को धन्यवाद।